आदिवासियों का सबसे बड़ा महापर्व सरुल्पूजा पूरे राजे में आज सादगी से मनाय जा रहा है नमस्कार मैं हूँ दिव्यारानी और आप देख रहें जियन भारत प्राकिर्तिक का महापर्व सरुल्पूजा महसव आज पूरे राजी के साथ राजी की राजधानी में साथगी से मनाया जा रहा है राजी के हर सरनास्थल को साफ सफाई कर सजाया गया है वहीं पाहानों के द्वारा पारंपरिक रूप से जल भराई और केकड़ा पकड़ने की विधी को पूर्ण की गई पाहन ग्रामीनों के संग धोल नगाड़े के साथ नास्ते गाते सरनास्थल में पूर्वजों को रोटी पूआ पकवान अरपित किया एवं नदी से दो घड़े में पानी रखा जिसको मौसम की भविश्वानी पहान के द्वारा किया जाएगा कि इस साल बारिस कैसा रहेगा केंद्रे सरना समीते के अध्याज पूलचन तिर्की ने कहा कि पूरोना महामारी के दूसरे चरण का कहर को देखते हुए सर्वल पूजा साथगीर से मनाया जा रहा है सरना स्थलों में कम भीड़ है मास्क एवं सोचल डिस्टेंसिंग का पालन किया जा रहा है इस वर्ट भी पूरोना महामारी को देखते हुए जिलूस नहें निकाला जाएगा आज के दिन सर्वल पूजा एवं कल के दिन फुल्खोंसिक का कारिकरम किया जाएगा अपने गाउं घर के सरना स्थल में ही सोचल डिस्टेंसि का पालन करते हुए एवं मास्क लगा कर सर्वल मनाया बाहरी व्यक्तियों को कारिकरम में सामिल ना करें मुख्य सरना अस्थल सिरम टोली में पांच पांच की संख्या में पाहान पूजा कर सकते हैं कि अब नाइंटिंटिंटे चलते हैं बहुत ही साध्गी पुर्म रूप से हम लोगों ने मनामे का निर्मने लिया है और आज के दिन में यह बहुत ही उत्साइथ हैं सभी जंगल गए हैं जो जंगल से जो फूल होता है और उसका पत्ता होता है और उसको लाते हैं उसके बाद आज की दिन में ही मचली केकड़ा पकड़ने का भी दिन है बहुत साथ लोग मचली के पड़ा पकड़ रहे हैं और पहाम अपने जो जिरामी में इसके साथ में नास्ते बेखते भूल मांगर के साथ में शर्मास्तल में अपने पुर्वजों को अपने आरद्धे को जो भी अपना पकावन है पुआ है जो भी अपना पकावन है उसको और पित करते हैं और घड़े में पानी रखा जाता है दो घड़े में जो पुरिस रिष्टी भरा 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 रहता है फलफूल से लदे ओर जंगल वे बहुत ही सुहाना में मोसम रहता है और इसके चलते हम लोग आज शर्वूल में धर्ती और पुरिथी का मिलन के रूप में आज हम लोग मादे जीयन भारत की ओर से आप सभी को करवल पूजा की धेर सारी सूप कामना है अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें जीयन भारत के साथ धन्यवाद